दोस्तो हम में से ज़्यादा था लोग ये जानते है कि मचली खाना स्वास्त के लिए फाइदेबंद है लेकिन मचली खाने से सरी को किस तरह से फाइदा पहुंसते है ये कम ही लोगों को पता है जब भी मचली खाने के बात होती है तो कई लोग सिर्ब मचली में होने वाले का बाले और मोटे होते हैं साथ ही उनकी आखों भी खुबसुरत होती है पर आपको ये जानकर हैरानी होगी कि मचली खाने से ना केबल बाल खुबसुरत बनते हैं बलकि इसके और भी कई हेल्थ बेनेफिट्स होते हैं जो साइधी किसी दूसरे खादिय में मिलते हो मचली में ल प्रकार के विटामिन्स, खानीच और कई अन्य पोसक ततों भी मौजूद होते हैं। इसलिए मचली का सेवन सरी की कई जरूरतों को पूरा करता है। मस्तिस को तेज करने का काम करते हैं। मचली में मौजूद फैटी असीड दिमाग को तेज करता है और समाण सकती बढ़ाते हैं। इसके साथ ही इसमें मौजूद प्रोटीन से मस्तिस की नई कोसिकाओ का निर्मान होता है। कोलेश्टल की मात्रा बढ़ने नहीं पाते। मचलियों में पाए जाने वाला ओमेगा-3 फैटी असीड दिल की सुरक्सा में मदद करता है। तीसरा है दोस्तो कैंसर से बचाब में। जो लोग नियमित रूप से मचली का सेवन करते हैं। उन्हें कैंसर होने का खतरा कम होता है। मचली में ओमेगा-3 फैटी असीड बहुत जादा मात्रा में होता है। जो कैंसर से बचाब करता है। इसे खाने से बेश्ट कैंसर, प्रोश्टेट कैंसर से बचाब होता है। अगर आप नौन बेच खाने की सौकिन है तो अपने आहर में मचली को इस्तिमाल करना आपके लिए बहुत फाइदमंद होगा। दोस्तो इसके अलावा मचली खाने के और भी बड़े बड़े फाइदे हैं जैसे की उच्छ रक्तचाब को नियंतित करने में। अगर आपको उच्छ रक्तचाब की समस्या है तो आपको अभी दूसरे मासाहर छोड़कर मचली खाना शुरू कर देना चाहिए। मचली में लो फैट होता है जिसके वज़ा से हाई ब्लड प्रेसर की समस्या बढ़ने नहीं पाते हैं। डिप्रेशन दूर करने के लिए ओमिगा 3 के सेवन से डिप्रेशन दूर करने में फाइदा मिलता है। दोस्तो जैसे कि आप जानते हैं कि मचली में ओमिगा 3 सबसे ज बॉक्स में बता सकते हैं कि सबसे ज्यादा पसंद है। दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही. दोस्तों उम्मिद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छे लगे है अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को सेर कर दीजिए और दोस्तों अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नही झाल झाल का झाल